जो सुन रहे हैं वो नासिर खान वेस्ट बंगाल को सर्च कीजिए, उसके बाद फिर आप आफ्ताब को सर्च कीजिए, आप कामदोनी रेप केस सर्च कीजिए, आप वेस्ट बंगाल चर्च में बहत्तर साल की नन का जो बलात्कार हुआ था उसको सर्च कीजिए। पांच मुसलमान लौंडों ने किया था बहत्तर साल की नन का बलात्कार, वो बेचारी मर गई और मर, मरते मरते उसने पुलिस ऑफिसर को कहा कि मुझे कोई केस नहीं करना है, बच्चों की जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, पूरी जिंदगी जेल में रह लेंगे। मरते मरते उसने जान बख्श दी। जो हमारे मौलवी मुल्ला और मुसलमान समाज के ठेकेदार जो UCC का नाम सुनते ही पॉपकॉर्न की तरफ फुदकने और उछलने लगते हैं, उनके मानसिकता को भी मैं दिखाऊंगी। सुबह से मैं नेशनल न्यूज पर थी। मुसलमान मर्द और मुसलमान समाज के जो मर्द ठेकेदार, क्योंकि औरतें तो ठेकेदार बन नहीं सकती हैं, तो मुसलमान समाज के जो मर्द ठेकेदार हैं वो छाती पीटते पीटते नहीं थक रहे हैं। अब क्यों नहीं थक रहे हैं? चार शादियां रोक दी गई हैं, हलाला रोक दिया गया है, तलाक रोक दिया गया है, निकाह मसियार रोक दिया गया है, और साथ साथ जो कुरान पाक के हिसाब से बारह निकाह, चार, चार उसके बाद नौ, मतलब टोटल बारह निकाह और बारह औरत के जिस्म का जो मजा लेने की अनुमति दी गई थी वो भी हाथ से जाता दिखाई दे दिया है। अब नींद उड़ चुकी है मुसलमान मर्दों की, जिसमें ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में जहां पर UCC के बारे में छब्बीस नवंबर nineteen forty nine को ही लिख दिया गया था। ये कोई नया नहीं है UCC, UCC बहुत पुराना है। ये देखिए पेज नंबर अठारह, ठीक है, ये वही किताब है जो मैंने अभी आपको दिखाई, पेज नंबर अठारह। जो कोई भी भारत का संविधान अपने पास रखता है वो वो खोल सकता है इस नंबर को। पेज नंबर अठारह, forty four, article forty four, uniform civil code for the citizens. The state shall endeavour to secure for the citizen a uniform civil code throughout the territory of India. Live in relationship के द्वारा मुसलमान लौंडों ने, लफंदरों ने हिंदू बेटियों को बहुत काटा है, बहुत उसको मार डाला है। किसी को तकिया से मुंह दबा करके, किसी सनातनी बेटी को प्यार के जाल में फंसा करके उसकी पैंतीस बोटियां करके फ्रिज में रख करके, किसी को जहर खिला करके, किसी को समुंदर में कुदा करके, किसी को आ, आ, बिल्डिंग से फेंक करके, तो ऐसे ऐसे कर करके तकरीबन दो सौ अस्सी लड़कियों का डेटा तो मेरे पास है, हिंदू लड़कियों का। इवन हमारे भारत के अंदर जिहाद के नाम पर बलात्कार भी होता है, बलात्कार भी होता है, और जिसको हमने अपनी अपनी नंगी आंखों से देखा है अभी,
है कि आप जब बात करती हैं कि भाई इस तरीके से बलात्कार किया जाता है, इस तरीके से ये सब चीजें गलत जो की, काम किए जाते हैं लड़कियों के साथ, चाहे इंडिया में या इंटरनेशनल लेवल पे, आप कहीं ना कहीं टारगेट या आप कहती हैं कि भाई मुसलमानों की तरफ से किया जाता है। आपको नहीं लगता कि अच्छे बुरे लोग तो हर मजहब में मौजूद होते हैं? ये मेरा एक सवाल है। मतलब ऐसा तो नहीं है कि भाई जितना भी इंडिया में कुछ बलात्कार हो रहा है, रेप हो रहा है, जितना भी पाकिस्तान में हो रहा है, कनाडा में हो रहा है, वो सब मुसलमान कर रहे हैं।
ये तो पॉसिबल ही नहीं है। अब कई लोग कह रहे हैं कि भाई UCC आएगा तो हमारा इस्लाम खतरे में आ जाएगा, हमारा शरिया खतरे में आ जाएगा। भाई क्यों उछल रहे हो मेंढक की तरह, क्यों फुदक रहे हो मेंढक की तरह? मैं पूछना चाहती हूँ चीखने और चिल्लाने वाले मुसलमानों से कि संविधान को मानते हो या नहीं मानते हो, और अगर नहीं मानते हो टिकट टू सीरिया और टिकट टू पाकिस्तान कटवा लो।
जनता को आप मूर्ख समझना बंद कर दीजिए। इस प्रकार की बचकाना बातें किसी के गले नहीं उतरती, लोग मजाक उड़ाते।
भारत में, भारत से लेकर के विदेशों तक बहुत ज्यादा पांच साल मैंने अवेयरनेस किया है UCC को लेकर के, और खास करके अपनी मुसलमान बहनों को मैंने यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में बहुत ज्यादा डीप डाउन जाकर के उनको बताया है, क्योंकि मुसलमान बहनें कह रही थी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड होता क्या है। हमारे भारत में सच्चर कमीशन की रिपोर्ट के हिसाब से हम एजुकेशन में मुस्लिम जो है वो एजुकेशन में दलित से भी नीचे हैं, और क्योंकि हमारे मौलवी मुल्ला हमें पढ़ने की इजाजत भी नहीं देना चाहते हैं, हिजाब में छुपा कर रखना चाहते हैं, तो मुझे घर घर जाकर के बताना पड़ा था कि UCC होता क्या है। तो मुझे लगता है कि हम UCC पर पहले बात करते हैं।
ठीक है नाजिया जी, UCC को लेके आपने जैसे मुसलमानों की बात की, आखिर क्या इशू है? मतलब मैंने जो थोड़ा सा उसको स्टडी किया है, मैं भी एक कानून का स्टूडेंट हूँ, मैंने ये स्टडी किया है, यूनिफॉर्म सिविल कोड मतलब यह है कि पाकिस्तान या भारत या किसी भी कंट्री में UCC अगर आएगा उसका मतलब ये होगा कि उस कंट्री के जितने भी नागरिक हैं, जितने भी शहरी हैं, जितने भी रहने वाले हैं, चाहे वो हिंदू, चाहे वो सिख, चाहे वो क्रिश्चियन, चाहे वो किसी भी मजहब से बिलोंग करते हैं, सभी के लिए एक कानून होगा। तो मेरे ख्याल से अगर सबके लिए एक कानून है, ये तो इक्वालिटी को शो करता है, लेकिन इससे इशू क्या है और या फिर जो मैंने एक्सप्लेन किया है UCC इसे कुछ हट किया, तो आप जरूर बताइएगा।
मैं कॉन्स्टिट्यूशन से भी बताऊंगी, कानूनी तरीके से भारत के संविधान के हिसाब से भी बताऊंगी, और ग्राउंड लेवल पर जो हमारे मौलवी मुल्ला और मुसलमान समाज के ठेकेदार जो UCC का नाम सुनते ही पॉपकॉर्न की तरफ फुदकने और उछलने लगते हैं, उनके मानसिकता को भी मैं दिखाऊंगी, उनकी मानसिकता को भी मैं यहाँ पर शो करूंगी। डेफिनेटली उत्तराखंड की तमाम बहनों को बहुत बहुत बधाइयां मेरी तरफ से। आज खुशी मनाते मनाते और खुशी के आलम में जो वो नाच रही होंगी, गा रही होंगी, उनके पैर नहीं थक रहे होंगे। वहीं दूसरी तरफ अगर देखें तो सुबह से मैं नेशनल न्यूज पर थी, मुसलमान मर्द और मुसलमान समाज के जो मर्द ठेकेदार, क्योंकि औरतें तो ठेकेदार बन नहीं सकती हैं, तो मुसलमान समाज के जो मर्द ठेकेदार हैं वो छाती पीटते पीटते नहीं थक रहे हैं। अब क्यों नहीं थक रहे हैं? चार शादियां रोक दी गई हैं, हलाला रोक दिया गया है, तलाक रोक दिया गया है, निकाह मसियार रोक दिया गया है, और साथ साथ जो कुरान पाक के हिसाब से बारह निकाह, चार, चार उसके बाद नौ, मतलब टोटल बारह निकाह और बारह औरत के जिस्म का जो मजा लेने की अनुमति दी गई थी वो भी हाथ से जाता दिखाई दे दिया है। अब नींद उड़ चुकी है मुसलमान मर्दों की। मेरा तो बस चलता ना शोएब, तो मैं जन्नत में भी UCC का झंडा गाड़ देती और जन्नत में भी UCC लगा देती, ताकि बहत्तर वर्जिन हुरों का मजा वहां पर भी नहीं मिलता मर्दों को। अब मैं बताना चाहूंगी कि छह नवंबर नाइनटीन फोर्टी,
नाजिया जी, ये आपकी वैसे तो आप, आपकी अपनी ओपिनियन है, लेकिन ऐसी बातों से आपको नहीं लगता कि मतलब देखें आपने कि ओपिनियन दिया, आपने ये नहीं बोला ऐसा होना चाहिए या नहीं, लेकिन ऐसी बातों से आप पे फतवा भी लग सकता है कि जन्नत में भी UCC.
देखो ऐसे ऐसे फतवों को तो ऐसे ऐसे फतवों को तो मैं जुत्ती पर रखती हूँ। मैंने पहले सेशन
वाह दीदी वाह दीदी।
ऐसे मत किया करो आप। नहीं नहीं।
में भी तुमसे कहा था, लास्ट तीन चार दिन पहले जो हमने किया था, मेरा देश जो है ना वो संवैधानिक देश है, मेरा देश इस्लामिक देश नहीं है जो मैं फतवा से डरूंगी, और ऐसे ऐसे जाहिल झपट मुल्लाओं से मैं नहीं डरने वाली कभी भी। मैंने संविधान की पढ़ाई की है।
ठीक है,
अब आती हूँ अब आती हूँ मैं कि सिक्स नवंबर 1949 को जब आ, हमारा भारत का संविधान बना था तो उस वक्त ही लोगों ने, और मैं अभी अपने हाथ में शोएब भारत का ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन लेकर के बैठी हुई हूँ, ठीक है, ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन है ये, ओरिजिनल है, इसमें वो सारे पिक्चर्स भी हैं जब अंबेडकर जी, गांधी जी, नेहरू जी साइन कर रहे हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद साइन कर रहे हैं।
ठीक है।
इसी पर जो लोग आज चिल्ला रहे हैं UCC पर, जो मुसलमान समुदाय ये कह रहा है, यहाँ तक के उत्तराखंड के असेंबली में भी उन्होंने ये बात उठाई है कि UCC से हमारे इस्लाम को खतरा हो जाएगा, क्योंकि इसमें कुरान और शरिया की बातें नहीं है, बल्कि कुरान और शरिया की बातों को हटाने की कोशिश की गई है। तो मैं
ऐसा मतलब कानून इंडिया के अलावा और भी किसी कंट्रीज में मतलब मौजूद है, किसी मुल्क में, किसी कंट्री में मौजूद है?
हमारे ही दे, हमारे ही देश के गोवा में है, हमारे ही देश के गोवा में है।
ठीक है।
अब कई लोग कह रहे हैं कि भाई UCC आएगा तो हमारा इस्लाम खतरे में आ जाएगा, हमारा शरिया खतरे में आ जाएगा। भाई क्यों चल रहे हो मेंढक की तरह, क्यों फुदक रहे हो मेंढक की तरह? मैं पूछना चाहती हूँ चीखने और चिल्लाने वाले मुसलमानों से कि संविधान को मानते हो या नहीं मानते हो, और अगर नहीं मानते हो टिकट टू सीरिया और टिकट टू पाकिस्तान कटवा लो, क्योंकि क्योंकि ये बात तो 1949 में ही पता चल चुकी थी कि भारत संविधान से चलेगा, और हर एक व्यक्ति, इवन अभी इस वक्त जो बच्चा पैदा हुआ है उसके ऊपर भी संविधान लागू है, इस भारत धरती पर जो बच्चा पैदा हुआ है उसके ऊपर भी संविधान लागू है। हर रोज मैं नेशनल न्यूज पर बैठती हूँ और इस्लामिक स्कॉलर बैठ करके कहते हैं संविधान की कसम, संविधान की कसम। भाई संविधान की कसम खा करके अपनी बातों को मनवाने की कोशिश करते हो, पर उसी संविधान का आर्टिकल 44 नहीं मानते हो, उसी संविधान का आर्टिकल 44 नहीं मानते हो। जब भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी पसमानदा मुसलमानों के एडुकेशन की बात करते हैं, पसमानदा मुसलमानों को पढ़, पढ़ने की बात करते हैं, तो भारत के मुसलमान धर्म के ठेकेदार जो है वो उछलने लगते हैं। वो रुदा
भाईजान कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
चार बीवियां रखना, स्लेव रखना, लौंडिया रखना, बांदियां रखना, बहत्तर वर्जिन हूर के नशे में चूर रहना, बहत्तर वर्जिन हूर के नशे के लिए पूरा करने के लिए <coughs> जिहाद करना, बम फोड़ना सब जायज है, पर एक मासूम अनाथ बच्चे को गोद लेना गुनाह। सूरह अल अहज़ब, सूरह अल अहज़ब में यह बात साफ लिखी हुई है अल कुरान में, अगर मैं गलत हूं तो वो कुरान का पन्ना हर सुनने वाला खोले। <coughs> सूरह अल अहज़ब में जब प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, काइंडली इसको एडिट मत करना, काटना मत, सूरह अल अहज़ब में जब प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अडॉप्टेड बेटे जैद अलैहिस्सलाम की बीवी ज़ैनब अलैहिस्सलाम से निकाह पढ़ा, तब उन्होंने मक्का के सामने खड़े होकर के कहा कि अडॉप्टेशन आज से गुनाह है।
जी जी।
ये तब की बात है, और अगर मैं गलत हूं तो मैं पैर पकड़ करके माफी मांगूंगी, और अगर जो मेरे ऊपर उंगली उठाएगा उसको मेरा पैर पकड़ करके माफी मांगना पड़ेगा। सूरह अल अहज़ब में जब बहू से शादी किया गया है तब जाकर के ये अडॉप्टेशन मना किया गया है। तो आप सोचो कि कहना चाहूंगी कि उत्तराखंड के यूनिफॉर्म सिविल कोड की ड्राफ्टिंग में एक दो चीजें बहुत खूबसूरत है। पहली चीज है कि लिव इन रिलेशनशिप को उन्होंने कानूनी बैरिकेड के अंदर कर दिया है, क्योंकि पिछले 2021 से लेकर के 2023 तक में लिव इन रिलेशनशिप के द्वारा मुसलमान लौंडों ने, लफंदरों ने हिंदू बेटियों को बहुत काटा है, बहुत उसको मार डाला है। किसी को तकिया से मुंह दबा करके, किसी सनातनी बेटी को प्यार के जाल में फंसा करके उसकी पैंतीस बोटियां करके फ्रिज में रख करके, किसी को जहर खिला करके, किसी को समुंदर में कुदा करके, किसी को आ, आ, बिल्डिंग से फेंक करके, तो ऐसे ऐसे कर करके तकरीबन दो सौ अस्सी लड़कियों का डेटा तो मेरे पास है, हिंदू लड़कियों का। इवन हमारे भारत के अंदर जिहाद के नाम पर बलात्कार भी होता है, बलात्कार भी होता है, और जिसको हमने अपनी अपनी नंगी आंखों से देखा है। अभी इजराइल और फलस्तीन हमास के कॉन्फ्लिक्ट में अल्लाह अकबर के नारे पर जब बलात्कार हो रहा था, और अभी हमने ब्रिटेन में भी देखा कि वहां पर लोग बैनर लेकर के खड़े हुए थे कि हमारी बेटियां जो है वो हलाल मीट नहीं है जो तुम इसका बलात्कार कर दे रहे हो, अपना ये जिहाद जो है ये बंद करो, और उनको निकालने की बात कही जा रही है, जिसमें आपके पाकिस्तानी लौंडे ज्यादा है जो बलात्कार करते हैं और पंद्रह साल की चौदह साल की बच्चियों को प्यार के जाल में सिर्फ नहीं फंसाते बल्कि खुद सेक्सुअली यूज करने के बाद दूसरों को भी परोसते हैं और उसके बाद फिर उसका कत्ल करते हैं। जैसे हमारे यहाँ आफ्ताब ने श्रद्धा की बोटियां की थी और फ्रिज में रखा था। तो इन सारे केसेस को मद्देनजर रखते हुए लिव इन रिलेशनशिप पर कानूनी बैरिकेड लगाने लगाने का पूरा का पूरा इंतजाम किया गया है कि पहले आप अपने परिवार वालों से बात करवाइए, नियरेस्ट पुलिस स्टेशन को बताइए, कोर्ट से एफिडेविट करवाइए और तब जाकर के आप लिव इन रिलेशनशिप में रह सकते हैं, अदरवाइज नहीं रह सकते हैं। ठीक है।
ठीक है,
दूसरी चीज जो है वो बहुत खूबसूरत बताई गई है कि हमारे यहाँ जो भी ट्राइबल्स हैं, ट्राइबल्स को बहुत कांग्रेस की सरकार ने मतलब निहत्था छोड़ दिया था, उनको उनके हाल पर छोड़ दिया था। जैसे ही हमारी राष्ट्रपति एक ट्राइबल वुमेन हुई द्रौपदी मुर्मू, वैसे ही ट्राइबल के जितने भी लोग थे, जो आदिवासी लोग हैं, उनके लिए बहुत सारे उत्तराखंड के इस UCC ड्राफ्टिंग में बहुत सारी सुविधाएं दे दी गई हैं और उनको भी एक महत्वपूर्ण पार्ट और कानून कानून का एक महत्वपूर्ण हिस्सा उनको बनाया गया है। तो ये दो टॉपिक बहुत खूबसूरत है। बाकी तो मसियार वसियार, तलाक हलाला, ये सब तो सब बंद हो ही गया है।
ठीक है नाज़िया।
तो ये सब
हाय हाय, इतना सुकून।
छप्पन मुस्लिम मुल्कों के हिसाब से और यूएन के हिसाब से आपका देश बहुत अश्लील है। आपका देश टेररिज्म फैक्ट्रीज बनाता है, टेररिज्म ऑर्गेनाइजेशन बनाता है। आपके यहाँ इक्कीस परसेंट हिंदूज कहाँ चले गए? आपके यहाँ क्या पांच साल की बच्चियों का मियाँ मिट्ठू जो है वो कन्वर्शन नहीं करवाता है? क्या उसकी पचास पचास साल की मर्दों से, बूढ़े मर्दों से शादियां नहीं करवा देता है? अब हम अब मैं भारत के बारे में बात करती हूँ कि अगर सबसे बड़ी मेजोरिटी सबसे बड़ी मेजोरिटी सनातनियों की है हमारे भारत में, फिर भी नाजिया इलाही खान खुले आम छुट्टे सांड की तरह भारत में घूमती है। बलात्कार तो क्या कोई नजरें उठा करके भी नहीं देखता है। मेरे से उम्र में बड़े लड़के भी मेरा पैर छू करके आशीर्वाद लेते हैं और दीदी कहते हैं। आखिर क्यों आफ्ताब ही श्रद्धा की बोटियां करता है? आखिर क्यों नासिर खान ही सूजन जॉर्डन का बलात्कार करता है? आखिर क्यों अमीरुल और उसके साथ पा, पांच छह मुसलमान लड़की ही लड़के ही कामदोनी का बलात्कार करते हैं? आखिर क्यों एक नन का चर्च के अंदर जाकर के पांच मुसलमान ही बलात्कार करते हैं? और ऐसी कई मिसालें हैं जो मैं दे सकती हूँ। इवन कानूनी डेटा भी है मेरे पास कि अब मोर देन एटी परसेंट बलात्कारी जो हमारे भारत के जेल में है वो मुसलमान है।